Hello and welcome to 9D production films and music. I am Dikshant and this is inside a movie. अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना मत भूलना। इस वीडियो में हम बात करेंगे 2020 की French film Bye Bye Morons के बारे में, जो कहानी है सूज नाम की एक औरत की, जिसने अपने उस बच्चे को ढूंढने का फैसला किया जिसे उसे 15 साल की उम्र में ही छोड़ना पड़ा, और इस सफर में उसे जेबी और मिस्टर ब्लिन नाम के दो आदमी मिले। फ्रांस के एक सैलून की मालकिन सूज एक दिन डॉक्टर से मिलने गई, जो उससे मेडिकल भाषा में बातें करने लगा और सूज को कुछ समझ नहीं आया। पर जब उसे डॉक्टर की बातें समझ आई तो वो परेशान हो गई, क्योंकि उसे बताया गया कि उसे एक ऐसी बीमारी है जिसका कोई इलाज नहीं और उसके पास ज्यादा वक्त बचा नहीं है। और ये सुनते ही वो वहां से भाग गई। जेबी कुचास एक IT specialist है जो सिक्योरिटी के लिए काम करता है और हर वक्त अपने काम में ही लगा रहता है। वो एक जीनियस तो है, पर उसे निचले पोजीशन का काम दिया जाता है क्योंकि वो 50 साल की उम्र का है और उससे कम उम्र वालों को बेहतर नौकरी दी जाती है। अपने बॉस की इन्हीं बातों को सुनने से पहले ही जेबी वहां से भाग गया। सैलून में अपना सामान समेटते हुए सूज को अपना अतीत याद आने लगा और वो वक्त याद आया जब 15 साल की उम्र में बेफिक्र सूज की एक लड़के से मुलाकात हुई और उसकी एक गलती की वजह से वो प्रेग्नेंट हो गई थी। उसने अपने बच्चे को जन्म तो दिया, पर अपने माता पिता के कहने पर उसे उस बच्चे का त्याग करना पड़ा और सूज से उस बच्चे को दूर ले जाकर उसे अनाथ आश्रम में छोड़ दिया गया। आज जब सूज मौत के करीब है तो उसे उसी बच्चे की याद आ रही है जिसे उसने सालों से ढूंढने की कोशिश की। वो अब जल्द से जल्द अपने बच्चे को ढूंढना चाहती थी और इसीलिए उसका पता लगाने की कोशिश करने लगी, पर उसे ढूंढना नामुमकिन था। इंटरनल अफेयर्स की मदद से ये काम हो सकता है, पर इस काम में बहुत वक्त लगेगा और सूज के पास वक्त की ही कमी है। दूसरी ओर अपने अकेलेपन और अपनी जिंदगी से परेशान होकर जेबी ने एक शॉटगन की मदद से आत्महत्या करने का फैसला किया और कैमरा के सामने bye bye morons कहकर उसने गोली चलाई, पर वो गोली सीधे उस आदमी को जाकर लगी जिसके सामने सूज बैठी थी। जेबी को एक गन के साथ देखकर लोग डरने लगे और उसने गलती से हालात बद से बदतर कर दिए। जेबी के ऑफिस में देखने पर सूज को पता चला कि वो इंटरनल अफेयर्स के लिए काम करता है और तब उसने एक प्लान बनाया। वो बेहोश जेबी को वहां से बाहर ले गई और उस जगह से दूर जब जेबी को होश आया तो उसे पता चला कि सूज उसे कहीं दूर ले आई है, पर सूज के खुद के निजी इरादे हैं। सूज ने वादा किया कि अगर जेबी उसके बच्चे को ढूंढने में उसकी मदद करेगा तो वो पुलिस को गवाही देगी और कहेगी कि जेबी सिर्फ अपनी जान लेने की कोशिश कर रहा था, किसी और को मारने की नहीं। जेबी ने सोचा कि उसने इस बात का सबूत रिकॉर्ड किया है, पर सूज ने बताया कि वो सबूत उसने पहले ही मिटा दिए हैं। अब मजबूरी में जेबी को इस डील का हिस्सा बनना पड़ गया। सूज को ये याद नहीं था कि किस हॉस्पिटल में उसने जन्म दिया था और जेबी समझ गया कि उसने जितना सोचा था ये काम उससे ज्यादा मुश्किल होने वाला है। दूसरी ओर जेबी को ढूंढने की प्लानिंग शुरू हो गई और इंटरनल अफेयर्स के लोग ये सोचने लगे कि जेबी एक खतरनाक मुजरिम है जो कुछ भी कर सकता है। इस बात से सबसे ज्यादा जेबी का बॉस डर गया क्योंकि वो जानता है जेबी उससे नफरत करता है।
अचानक उस बॉस को जेबी का कॉल आया और जेबी ने समझाने की कोशिश की कि वो सिर्फ आत्महत्या कर रहा था। वो झूठ कहकर जेबी को पुलिस के पास बुलाने की कोशिश करने लगा, पर जेबी को समझ आ गया कि ये एक जाल है और इस वक्त उसके बॉस के आसपास पुलिस वाले हैं। अगले दिन सूज अकेले पब्लिक रिकॉर्ड्स ऑफिस में गई क्योंकि उसे लगा कि जेबी उसकी मदद नहीं करने वाला, पर उस ऑफिस तक पहुंचने में वहां मौजूद किसी आदमी ने उसकी मदद नहीं की। ठीक उस वक्त जेबी वहां आ गया और सूज को जल्द से जल्द पब्लिक रिकॉर्ड्स के पास ले जाने लगा। उस बिल्डिंग में सालों से कोई उस कमरे के पास लगा। जेबी और सूज को बताया गया कि उस कमरे में काम कर रहा आदमी मिस्टर ब्लिन है जिसे दिखाई नहीं देता। एक ऐसे आदमी को रिकॉर्ड्स का काम देना, ये बात जेबी को अजीब लगी, पर उन्हें बताया गया कि ऐसा इसलिए है क्योंकि यहाँ कोई आता ही नहीं। मिस्टर ब्लिन से मिलने के बाद वो दोनों रिकॉर्ड्स ढूंढने लगे, पर फिर उन्हें पता चला कि उन्हें हजारों रिकॉर्ड्स को छांटना होगा। उन दोनों की बातें सुनकर ब्लिन को समझ आया कि उन्हें मदद की जरूरत पड़ने वाली है और इसलिए ब्लिन ने भी उनकी मदद करना शुरू किया। घंटों तक वो तीनों फाइल्स छांटते रहे और आखिरकार एक ऐसी फाइल मिली जिसमें सूज को अपने पुराने घर का एड्रेस दिख गया। जैसे ही उन तीनों ने राहत की सांस ली, वहां पुलिस वाले आ गए और जेबी को गिरफ्तार करने लगे। ब्लिन ने सूज को भागने का दूसरा रास्ता बताया और कहा कि वो उसके बच्चे को ढूंढने में उसकी मदद करना चाहता। सूज जल्द से जल्द उसे वहां से लेकर भागी, पर रास्ते में उसे पता चला कि जो सड़कें और दुकानें ब्लिन को याद है वो उसने बचपन में देखी थी और अब दुनिया बदल चुकी है। फिर भी कुछ ऐसी बिल्डिंग्स थी जो बदली नहीं थी और बहुत देर तक कंफ्यूज होने के बाद उन्हें सही रास्ता मिल गया। कुछ वक्त बाद वो दोनों अपनी मंजिल तक पहुंचे और सूज को एक लड़का दिखाई दिया। उसे लगा कि ये लड़का ही उसका बेटा है, पर उससे बात करने के बाद सूज को समझ आ गया कि वो उसका बेटा नहीं है। ठीक उस वक्त जब सूज को ढूंढते हुए ब्लिन गाड़ी से बाहर निकला तो एक गाड़ी गलती से उसकी गाड़ी से टकरा गई। वो ड्राइवर सोचने लगा कि अंधा ब्लिन गाड़ी चला रहा था और इसीलिए उसने पुलिस को बुलाने की बात की। डर के मारे ब्लिन गाड़ी वहां से ले जाने की कोशिश करने लगा और कई सारी गाड़ियों को घसीटता हुआ वो एक ऐसे मोड़ तक पहुंचा जहां वो उस गाड़ी से टकराया जिस गाड़ी में जेबी को ले जाया जा रहा था। अनजाने में उस गाड़ी से टकराकर ब्लिन ने जेबी को बचा लिया और जेबी अपने गवाह की गाड़ी पहचान गया। सूज एक चर्च के बाहर बैठकर अपने अतीत से बातें कर रही थी और उसे समझा रही थी कि वो सालों से अपने बच्चे को ढूंढने की कोशिश कर रही है। उसे अपने आप से बातें करते देख लोग उसे पागल समझने लगे। किसी तरह जेबी को सूज मिल गई और वो उससे मदद मांगने लगा। सूज का तो काम पूरा नहीं हुआ, पर उसने जेबी को उसकी बेगुनाही का सबूत दे दिया। सूज की परेशानी दूर करने के लिए जेबी ने डॉक्टर लिंट का पता लगाया जिसने सूज का ऑपरेशन किया था। सिर्फ एक मेडिकल नंबर से जेबी ने डॉक्टर लिंट का पता लगा लिया और उसके बारे में सब कुछ जान गया। ये देखकर सूज को समझ आया कि वो एक जीनियस है। वो दोनों अगली सुबह दूसरे शहर तक पहुंचे और उस हॉस्पिटल में गए जहां डॉक्टर लिंट मौजूद है। पहले तो उन्हें वहां सिर्फ एक बच्चा मिला, पर फिर उन्हें एक कमरा मिला जहां डॉक्टर लिंट मौजूद थे।
डॉक्टर लिंट को सूज याद दिलाने लगी कि 30 साल पहले वो उनसे मिली थी, पर डॉक्टर लिंट सिर्फ मुस्कुरा रहे थे और इसकी वजह थी कि उन्हें अल्जाइमर्स है और डॉक्टर लिंट को सिर्फ ये याद है कि उन्हें कुछ भी याद नहीं। सूज उन्हें अपने बारे में बताने लगी, इस उम्मीद में कि उन्हें याद आ जाए कि 15 साल की लड़की के बच्चे की डिलीवरी उन्होंने ही करवाई थी, पर लिंट को ये ही याद नहीं था कि वो कभी डॉक्टर हुआ करते थे। सूज बताने लगी कि उसने उनके साथ एक बच्चे को जन्म दिया था और डॉक्टर लिंट सोचने लगे कि वो उन दोनों का बच्चा था। और ये सुनकर सूज ने अपनी उम्मीद खो दी। अचानक उसकी तबीयत बिगड़ने लगी और उसे संभालते हुए जेबी को एक किताब मिली। उस किताब में लिखी बातें हैंडराइटिंग की वजह से वो समझ नहीं पा रहे थे, पर यह सोच के कि वो डॉक्टर लिंट की ही डायरी है, उन्होंने हैंडराइटिंग समझने के लिए एक डॉक्टर की मदद ली। उस डॉक्टर का कहना था कि ये किसी डॉक्टर की ही हैंडराइटिंग है, पर वो खुद भी पढ़ नहीं पा रहा था। ऐसा होने पर जेबी ने डॉक्टर लिंट की पत्नी को ढूंढने की तैयारी शुरू कर दी और दूसरी ओर वो डॉक्टर अब भी उस हैंडराइटिंग को समझने की कोशिश कर रहा था। वहां से निकलते हुए उन दोनों को पुलिस वाले नजर आए। जेबी और सूज को ब्लिन की आवाज सुनाई दी, जिसके बाद जेबी ने कहा कि वो लोग उसे साथ नहीं ले जा सकते, पर सूज दूसरी बार ब्लिन को अकेला छोड़ने को तैयार नहीं थी और इसलिए वो दोनों ब्लिन को वहां से भगा ले गए। ब्लिन सूज के साथ रहकर खुश था, पर वो चाहता था कि जेबी वहां से चला जाए। ब्लिन का मानना था कि सिर्फ वही सूज की मदद कर सकता है, पर सूज जानती थी कि जेबी की ही मदद से वो लोग इतने दूर आ पाए हैं। ब्लिन जेबी को भगाने की कोशिश करने लगा क्योंकि उसका मानना था कि सूज को प्यार की जरूरत है और वो प्यार ब्लिन उसे दे सकता है, पर जेबी को सिर्फ अपने काम से मतलब था। कुछ वक्त बाद डॉक्टर लिंट की पत्नी उनके सामने आई और लिंट के घर में जाते ही उन सब ने डायरी में लिखी चीजें पढ़ने की कोशिश की। आखिरकार डायरी में लिखी बातें लिंट की पत्नी को समझ आने लगी और उन्हें सूज की डिलीवरी की बात दिखाई दी, जिसके बाद सूज को पता चला कि उसने एक लड़के को जन्म दिया है। उस डायरी में यह भी लिखा था कि डॉक्टर लिंट ने ही उस बच्चे को एक ऐसी औरत को दिया जो कभी मां नहीं बन सकती और उन्होंने उस बच्चे को अनाथ आश्रम जाने नहीं दिया। सूज, जेवी और ब्लिन उस औरत के बारे में पूछने लगे और वो तीनों ही बेचैन होने लगे, पर लिंट की पत्नी इस बारे में कुछ नहीं जानती थी। इस बीच सबको पता चल गया कि सूज बहुत ज्यादा बीमार है। जेबी अब समझ गया कि वो अपने बेटे को ढूंढने की इतनी कोशिश क्यों कर रही है और किसी तरह उसे संभाल कर जेबी और ब्लिन वहां से निकले। दूसरी ओर डॉक्टर लिंट अचानक अपनी व्हीलचेयर से उठे और तब उन्हें पता चला कि वो असल में चलना जानते हैं और वो सिर्फ भूल गए थे कि वो चल सकते हैं। अपने सामने पड़ी एक डायरी उठाकर वो उसमें लिखा एड्रेस ढूंढने निकल पड़े। एक तरफ सूज को पाने की ब्लिन की कोशिश नाकामयाब होने लगी तो दूसरी तरफ एड्रेस पहचानने में लिंट कामयाब हुए और उन्हें पता चला कि वो एड्रेस उन्हीं के घर का है। अपने पति को वापस अपने घर आते देख डॉक्टर लिंट की पत्नी इमोशनल हो गई और इस बीच डॉक्टर लिंट को अपनी पत्नी और डायरी में लिखी चीजें दोनों याद आने लगी।
उन्होंने जल्द से जल्द उस औरत का नाम सूज को बताया जिसने उसके बेटे को गोद लिया है। पर जब जेबी उस औरत का एड्रेस ढूंढने लगा तो उसे पता चला कि उसे इंटरनल अफेयर्स वाले ट्रैक आएगा। जेबी ने इंफॉर्मेशन निकालनी शुरू कर दी और इंफॉर्मेशन से उन्हें पता चला कि सूज का बेटा एड्रियन एक साइंटिस्ट के घर में पला बढ़ा और खुद भी एक बेहतरीन स्टूडेंट बनकर IT professional बन गया। वो तीनों एड्रियन के घर तक पहुंचे, पर तब सूज ने कहा कि वो उसके सामने नहीं जाना चाहती और वो सिर्फ ये पता लगाना चाहती थी कि एड्रियन कहीं उसके जैसा ना बन गया हो। पर जब सूज ने एड्रियन को देखा तो वो बहुत खुश हो गई, क्योंकि उसने देखा कि एड्रियन सूज की सोच से बहुत बेहतर जिंदगी जी रहा है। सूज की आंखों पर तो ममता की पट्टी बंधी थी, पर जेबी समझ गया कि एड्रियन बिल्कुल जेबी जैसी जिंदगी जी रहा है और कचरे में पड़ी एक चिट्ठी देखकर वो समझ गया कि एड्रियन प्यार में पड़ गया है, जो उस जैसे IT वाले लड़कों के लिए अच्छा नहीं। जेबी का कहना था कि एड्रियन बिल्कुल उसके जैसा है, जिसका मतलब ये है कि वो हमेशा डिप्रेस्ड रहता है और वो चाह कर भी कभी उस लड़की से बात नहीं कर पाएगा। उसने कहा कि वो उस घर में भी सिर्फ इसलिए रह रहा है क्योंकि वो लड़की उस घर से कुछ ही दूर रहती है। जेबी की कही बात सच साबित हुई जब सूज ने एड्रियन को उसी लड़की का पीछा करते देखा। उन तीनों ने एड्रियन का पीछा किया और जेबी अपने सामने अपना अतीत देख रहा था, इसलिए उसे एड्रियन की फिक्र होने लगी। जेबी ने एड्रियन और उस लड़की क्लारा को मिलाने का फैसला कर लिया और इसके लिए उसने उनकी ऑफिस के एलिवेटर को हैक किया। पहले तो उससे गड़बड़ हो गई, पर फिर वो ऐसा करने में कामयाब हो गया। इसके बाद उसने उनके ऑफिस की लाइट्स बंद कर दी और फायर अलार्म शुरू कर दिया, जिसकी वजह से ऑफिस में भगदड़ मच गई। सूज जेबी को ये करते देख हैरान हो गई। ऑफिस से सारे लोग निकलने लगे और किसी तरह जेबी ने एड्रियन को एलिवेटर तक पहुंचा दिया। इसके बाद उसने क्लारा को भी उसी एलिवेटर में पहुंचाया। ऐसा होने पर पहली बार एड्रियन क्लारा के सामने आया। क्लारा एड्रियन से बात करने की कोशिश करती रही, पर एड्रियन अब भी घबराया हुआ था। जेबी ने सिक्योरिटी को भी हैक कर लिया था, जिसकी वजह से सुनकर क्लारा ने एड्रियन से कहा कि वो भी उसे पसंद करती है और सूज और जेबी की वजह से एड्रियन और क्लारा एक हो गए। सारा सिस्टम ठीक करके वो तीनों वहां से निकलने लगे और सूज की आखिरी इच्छा पूरी हो गई। अचानक उनके सामने पुलिस वाले आ गए और जेबी और सूज को वहां से निकालने के लिए ब्लिन ने पुलिस का ध्यान अपनी ओर किया। उसने एक ऑफिसर को थप्पड़ मारा, जिसके बाद उसे गिरफ्तार कर लिया गया और इस तरह सूज और जेबी वहां से निकलने में कामयाब हुए। वो दोनों वहां से दूर एक गाड़ी को हैक करने के लिए बैठे और तब एक दूसरे से बातें करने लगे, पर पुलिस वालों ने उन्हें ट्रैक कर लिया। ब्लिन ने उन्हें बचाने की कोशिश तो की, पर वो ऐसा कर नहीं पाया। वो सिर्फ एक बंदूक उनकी ओर फेंक पाया। अंत में पुलिस के हाथ लगने से पहले जेबी ने सूज से कहा कि वो उसे पसंद करता है, पर फिर उसे पता चला कि सूज उसके पास है ही नहीं और उसने देखा कि सूज ब्लिन की फेंकी गन लेकर पुलिस वालों के सामने जा रही है। ये देखकर जेबी उसके पास गया और अपने प्यार का इजहार करके उसने सूज से कहा कि वो उसी के साथ जाना चाहता है और bye bye morons कहकर उन दोनों ने ही एक साथ मरने का फैसला कर लिया।
Thank you for watching the video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।